तस्वीर आपको दिखा रहे हैं Kamalnath के गढ़ में मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav Chhindwara में है इस वक्त। इससे पहले वो balaghat में रोड शो कर रहे थे और अब chhindwara करोड़ों के विकास कार्यों का लोकार्पण mohan yadav आज करेंगे। Kamalnath के गढ़ में मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav को आप देख रहे हैं और उनका ये दौरा बेहद ही खास माना जा रहा है, कई मायनों में अहम माना जा रहा है mohan yadav का chhindwara दौरा। यहाँ पर कई विकास की जो योजनाएं हैं उनकी सौगात देते हुए नजर आएंगे। हालांकि आज mohan yadav के अलग-अलग कार्यक्रम, सबसे पहले वो balaghat गए, balaghat की भी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और chhindwara की तस्वीर आप देख रहे हैं, रोड शो और साथ ही विकास कार्यों का लोकार्पण भी mohan yadav ने किया। आ, उन्होंने balaghat में तो किया ही, लेकिन chhindwara में भी आज Kamalnath के गढ़ में, जिसे कहा जाता है अभेद किला Congress पार्टी का, जहां पर आज तक BJP का झंडा नहीं फहरा। नकुलनाथ यहां से सांसद, तो दूसरी तरफ यहां से chhindwara से विधानसभा चुनाव kamalnath जीत चुके हैं और आज Kamalnath के गढ़ में नजर आ रहे हैं डॉक्टर mohan yadav, मुख्यमंत्री Madhya Pradesh के विकास कार्यों की शुरुआत वो करेंगे। और साथ ही आप ये तस्वीर देख रहे हैं जहां कुछ Congress के नेता BJP में शामिल हो रहे हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर उनका दौरा बेहद महत्वपूर्ण है mohan yadav का। उन्होंने जहां balaghat में 761 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया, तो दूसरी तरफ आप देख रहे हैं chhindwara का यह दौरा Kamalnath का, जो कि बेहद अहम और खास है। यहां पर BJP में शामिल हो रहे हैं कई Congress के नेता और अपने आप में लोकसभा चुनाव से पहले ये बहुत बड़ा झटका है Congress के लिए, क्योंकि लगातार ज्वाइनिंग अभियान भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जारी है और BJP लगातार ज्वाइन करवा रही है कई चेहरों को। और एक बार फिर से chhindwara में Kamalnath के गढ़ में कई चेहरे BJP का दामन थामते हुए नजर आ रहे हैं। और ये दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं balaghat की भी, balaghat में भी रोड शो किया mohan yadav ने। अपने आप में ये गढ़ काफी अहम माना जाता है और आज जिस तरीके से mohan yadav नजर आ रहे हैं Madhya Pradesh के इस गढ़ में, इस इलाके में mohan yadav कई विकास कार्यों की शुरुआत भी करते हुए नजर आ रहे हैं। और आपको ये तस्वीर दिखा रहे हैं जहां mohan yadav मुख्यमंत्री Madhya Pradesh के सदस्यता दिलाते हुए नजर आ रहे हैं कई Congress के चेहरों को। तो बेहद ही खास है। mohan yadav ने कई बड़ी बातें भी की मंच से जब वो balaghat में मौजूद थे। उन्होंने श्री राम का भी नाम लिया और साथ ही उन्होंने कहा कि काफी ज्यादा दिलचस्प हो जाता है ऐसे वक्त में जब कोई भी एक वक्त में नहीं जाना चाहता था अयोध्या, लेकिन आज प्रभु श्री राम का जो दिव्य और भव्य मंदिर है वो बनकर तैयार हो गया है। तो mohan yadav इस वक्त आप देख रहे हैं ये सीधी तस्वीर mohan yadav की, जो कि chhindwara में मौजूद हैं। chhindwara का उनका आज दौरा है और साथ ही मोहन यादव की मौजूदगी में कई नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली है। आप देख सकते हैं ये फटका पहनाकर मोहन यादव ने उनका स्वागत किया है पार्टी में।
ग्राम पंचायत चंचलेश उइके जी सरपंच ग्राम पंचायत मानेगांव, संध्या सुरेंद्र धुर्वे जी सरपंच बाकी, सईलाल धुर्वे जी उमरिया, संध्या अंकित साहू जी सरपंच रजोला।
तो देखिए आपको तस्वीर दिखा रहे हैं जहां मोहन यादव chhindwara पहुंचे हुए हैं। राजनीतिक उठापटक के बीच kamalnath के गढ़ में मोहन यादव नजर आ रहे हैं। और अगर chhindwara की बात करें तो यहां पर, अ, kamalnath और सांसद नकुलनाथ के बीजेपी जाने की अटकलों पर विराम लगाने के बाद आज प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव chhindwara पहुंचे हैं। तो दूसरी तरफ आपको बता दें कि 104 करोड़ रुपए के विकास कार्यों की सौगात आज वो chhindwara को देंगे। सीएम यादव के आगमन को लेकर पुलिस प्रशासन ने भी ट्रैफिक रूट प्लान तैयार किया था जबरदस्त तरीके से। आज उनका ये दौरा chhindwara का बेहद खास माना जा रहा है क्योंकि वो 104 करोड़ रुपए के विकास कार्यों की सौगात देने वाले हैं। भूमि पूजन और लोकार्पण सहित औद्योगिक नीति निवेश प्रोत्साहन कार्यक्रम और श्री अन्न मेला का भी वो शुभारंभ करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, जिस तरीके से balaghat गए, balaghat में भी उन्होंने काफी ज्यादा कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बड़े ऐलान किए। हालांकि आज जो chhindwara का ये दौरा है मोहन यादव का कई मायनों में खास हो जाता है, क्योंकि एक तो लोकसभा चुनाव के पहले kamalnath के गढ़ में आप देख सकते हैं किस तरीके से बीजेपी ज्वाइन करते हुए कई कांग्रेस के चेहरे नजर आ रहे हैं। पूर्व सीएम kamalnath के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें बीते कुछ दिनों पर चल रही थी, लेकिन अब उन अटकलों पर विराम खुद kamalnath ने लगा दिया है। इस बीच सभी की निगाहें chhindwara पर टिक गई। kamalnath के गढ़ में मुख्यमंत्री मोहन यादव को आप देख रहे हैं जो रोड शो भी करेंगे इस बीच, और सैकड़ों कांग्रेस के कार्यकर्ता बीजेपी में, बीजेपी में ज्वाइन वो कर रहे हैं, ज्वाइनिंग कर रहे हैं। आपको वो तस्वीर भी हम दिखा रहे हैं। ये वो तस्वीर है जब आप देख रहे हैं उन्होंने रोड शो किया। रोड शो के साथ ही अब विकास, जो विकास कार्य हैं उनकी भी शुरुआत करते हुए अब मोहन यादव आपको नजर आएंगे। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री मोहन यादव kamalnath के गढ़ में हैं और काफी अहम माना जा रहा है। तमाम जो सुरक्षा की व्यवस्थाएं हैं उन्हें भी टाइट कर दी गई हैं। MP के cm mohan yadav का chhindwara दौरा आने वाले लोकसभा चुनाव की नजरिए से काफी अहम है। मोहन यादव यहां पर कई बड़े ऐलान भी कर सकते हैं, क्योंकि Madhya Pradesh में लोकसभा की 29 सीटों में से एक chhindwara सीट है जो भाजपा के पास नहीं है। भाजपा पूरी 29 सीटें जीतने की रणनीति पर काम कर रही है। अगर कई कार्यकर्ताओं को अगर हम देखें तो अभी भी ये सिलसिला थमा नहीं है, वो लगातार बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं।
और आने वाले चुनाव में इसका असर बहुत ज्यादा देखने को मिल सकता है। मोहन यादव chhindwara के विकास के लिए यहां के पोलो ग्राउंड पर आयोजित हो रहे कार्यक्रम में 104 करोड़ की सौगात भी देने वाले हैं। इस दौरान लोकार्पण और भूमि पूजन सहित कई प्रोत्साहन कार्यक्रम भी होंगे और इसी तरह इन कार्यक्रमों में वो बने रहेंगे। लेकिन अगर हम बात करें chhindwara की, तो यहां से सांसद नकुलनाथ हैं जो कि kamal nath के बेटे हैं और विधायक खुद kamalnath हैं। फिलहाल चुनाव से ठीक पहले इतनी संख्या में कांग्रेस के नेताओं के बीजेपी में शामिल होना और वो भी कांग्रेस के ही गढ़ में, इसका असर बहुत ज्यादा लोकसभा चुनाव पर भी पड़ सकता है। और कांग्रेस को झटका एक तरह से देखिए, आपको जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं वो किसी झटके से कम नहीं है कांग्रेस के लिए, क्योंकि इतने भारी संख्या में लोग बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं और खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सदस्यता दिलाई है। तो ऐसे में ये तस्वीरें बहुत अहम हो जाती हैं। गौर से देखिए इन तस्वीरों को, और राजनीति में ऐसी तस्वीरें बहुत कम नजर आती हैं जब किसी के गढ़ में किसी को झटका लगे।
बाद में करा देंगे, हमें माननीय मुख्यमंत्री जी को सुनना है और मंच।